हेलो फ्रेंड्स, आशा है आप लोग सभी अच्छे होंगे। आज मैंने रूप चाँद fish का कड़ी बना रही हूँ। तो इसके लिए मैंने पहले कढ़ाई में अभी तेल दे दिया है, उसमें एक चम्मच जीरा दे के एक बड़ा सा प्याज बारीक से काट लिया है, उसको फ्राई करने के लिए दे दिया है। तो सबसे पहले तो fish को फ्राई करना चाहिए था, तो वो मैंने पहले ही से नमक हल्दी लगा के आधा घंटा रखी थी और फ्राई कर लिया, लेकिन मैंने शूट करना भूल गई, सॉरी। तो फ्राई करके रख दिया है। तो इसमें बारीक टमाटर काट के दे दिया है, थोड़ा सा सौटे कर लिया। करने के बाद इसमें अदरक लहसुन का पेस्ट, जीरा, धनिया, लाल मिर्च का पाउडर, हल्दी पाउडर, ये सारे दे के थोड़ा सा सौटे करके फिर इसको, इसमें मैंने पानी डाल दूँगी, क्योंकि थोड़ा सा नमक भी डाल दिया क्योंकि जल जाएगा मसाला, तो इसीलिए मैंने इसमें थोड़ा सा पानी डाल के इसको अच्छी तरह से पकाऊँगी जब तक इसका कच्चापन ना जाए। तो को fish बहुत तरह का होता है, fish बनाने का तरीका भी अलग-अलग होता है। सारे fish एक जैसा नहीं बनता है, बनाना भी नहीं होता है, अलग-अलग टेस्ट होता है fish का। तो उसी हिसाब से fish का रेसिपी भी अलग-अलग होता है। तो ये वाला fish मैंने आज बनाई, क्यों ये fish मैंने पहले नहीं खाई थी, खाई थी एक बारी। एक बार खाने के बाद जब मुझे अच्छा लगा तब मैंने ये रेसिपी बना के आप लोगों को दिखा रही हूँ। बहुत tasty होता है ये fish. तो इसमें तो मैंने पानी दे दिया था। अब पानी जब उबलने लगे तब मैंने ये fish को दे दिया। फिर इसको उबलना, उबलने के लिए हम छोड़ देंगे, क्योंकि जब तक ये fish और कड़ी जब एक साथ दोनों नहीं उबलेगा तो इसमें जितना मसाला है वो fish के अंदर जाएगा भी नहीं, तो तब fish जाके जूसी जूसी बनेगा जब पानी के साथ कड़ी के साथ ये उबलेगा। तो इसमें मैंने ढक के रख दी थी, तो अब हो गया है। अब इसमें मैंने गरम मसाला पाउडर डाल देंगे और धनिया पत्ता, जो हरा धनिया पत्ता होता है वो आप जितना मर्जी आप इसमें डाल सकते हो, लेकिन मेरे पास नहीं है क्योंकि वो जो धनिया पत्ता रखी थी इसके लिए वो ख़राब हो गया है, तो इसीलिए मैंने दे नहीं पाई। तो ये गरम-गरम चावल के साथ बना के खाओ तो बहुत अच्छा लगेगा खाने में। तो इसी तरह से बनाइए और सबको खिलाइए, तो सभी को देखना ये अच्छा लगेगा। Fish का जितना वैरायटी है उसका बनाने का भी तरीका बहुत ज़्यादा है। अलग-अलग छोटे fish को अलग तरह से बनता है, बड़े fish जो होता है उसको अलग तरह से बनाना पड़ता है, तब जाके वो खाने में मज़ा आता है। तो ये रेसिपी आप लोगों को अच्छा लगे तो प्लीज़ लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा।